नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है America को लेकर के। दरअसल America ने भी अब ये मान लिया है कि pakistan दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है। कहीं ना कहीं ये प्रधानमंत्री Narendra Modi की कूटनीति की विशेषता मानी जा रही है, जिसकी बदौलत अब America भी ये मानने को तैयार हो गया है कि pakistan दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है। आप पिछले दिनों देखने को मिला था कि कैसे America ने pakistan को एफ सिक्सटीन देने का वादा किया था और ये फैसला दरअसल डोनाल्ड ट्रंप का पलटा गया था, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप ने इसको देने से pakistan को मना कर दिया था। लेकिन जैसे ही Joe Biden America के नए राष्ट्रपति बने, देखने को मिला कि कैसे उनका झुकाव लगातार pakistan की ओर जाता गया, जिनमें से एक जो फैसला था उसको Joe Biden ने पलट दिया डोनाल्ड ट्रंप का और ये कहा कि pakistan को आतंकवाद से लड़ने के लिए हमें एफ सिक्सटीन उन्हें देना होगा। इसी के साथ ही उन्होंने चार सौ मिलियन तक की राशि भी देने का वादा किया था। लेकिन अब देखने को सामने आ रहा है कि आज America के राष्ट्रपति Joe Biden ने यह खुद माना है कि जो pakistan है वो दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है और वो भी बिना किसी परमाणु हथियार के। America को यह बार-बार दिखाया गया pakistan के द्वारा कि कैसे उनको आतंकवाद से लड़ना है, आतंकवाद, आतंकवादियों ने उनके देश में पनाह मांगी है, जिससे लड़ने के लिए वो America की मदद चाह रहा था, जिसके बाद Joe Biden उनकी मदद करते हुए नजर आ रहे थे। इसको लेकर के पिछले दिनों भारत के विदेश मंत्री s Jaishankar ने भी America को आईना दिखाते हुए सीधे तौर पर America की पोल खोल दी थी और ये कहा था कि आप किसे मूर्ख बना रहे हैं। आपको बता दें, दरअसल अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने दुनिया के सामने pakistan का चेहरा बेनकाब कर दिया है। अमेरिकी राष्ट्रपति Biden ने pakistan को दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक कहा। Biden ने ये टिप्पणी परमाणु हथियार के भंडारण को लेकर कही है। दरअसल उन्होंने कहा कि pakistan में सेना और सरकार के बीच तालमेल नहीं है, इसलिए दुनिया के लिए ये बड़ा खतरा हो सकता है। बता दें, डेमोक्रेटिक कॉन्फ्रेंस के दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने pakistan को लताड़ा है। उन्होंने कहा कि pakistan दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है, वो इसलिए क्योंकि वो परमाणु हथियारों का भंडारण कर रहा है। वहां सेना और सरकार के बीच कोई भी सामंजस्य या कोई भी तालमेल देखने को नहीं मिलता। एक तरफ अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden pakistan के खिलाफ बयान दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर हथियारों की सप्लाई लगातार pakistan में जारी हुए हैं।
सैन्य मदद के अलावा America pakistan को आर्थिक मदद भी दे रहा है और आईएमएफ से बैकडोर से मदद भी कर रहा है। इस बयान से इतर अमेरिकी राष्ट्रपति ने यूक्रेन को 725 मिलियन डॉलर की अतिरिक्त सैन्य सहायता देने की भी घोषणा की है। इस मदद से रशिया का बयान अभी तक फिलहाल तो सामने नहीं आया है। आपको बता दें कि यूक्रेन संकट के बीच रूस पश्चिमी देशों समेत America को परमाणु हमले की चेतावनी दे चुका है। साथ ही नाटो देशों की तरफ कई न्यूक्लियर हथियारों की तैनाती भी कर दी गई है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि दरअसल कुछ राजनीतिक जानकारों का कहना है कि Biden प्रशासन ने भारत को संदेश देने के लिए एफ सिक्सटीन फाइटर जेट के ताजा पैकेज को मंजूरी दे दी थी। America लगातार भारत पर दबाव डाल रहा है कि वो रूस के साथ अपने सैन्य और आर्थिक रिश्तों को तोड़ ले, लेकिन भारत इसे खारिज कर रहा है। बता दें, कई पश्चिमी जो जानकार हैं उनका कहना है कि America अब भारत को संदेश देने के लिए pakistan के साथ अपने रिश्ते की फिर से मजबूत कर रहा है, लेकिन भारत भी America के इस चाल को समझ चुका है। और पिछले दिनों देखने को मिला था कि कैसे विदेश मंत्री s Jaishankar ने America में जमकर Joe Biden प्रशासन को सुनाया था और कहा था कि वो मूर्ख किसे बना रहे हैं। भारत के इस बयान के बाद America काफी तिलमिला गया था। America के दबाव के बाद भी भारत रूस से एस फोर हंड्रेड सिस्टम खरीद रहा है। भारतीय विदेश मंत्री ने America के pakistan प्रेम की पोल यूं ही नहीं खोली। आपको बताते हैं कि आखिर America किस तरीके से भारत के दुश्मन देश pakistan को पालता आया है। दरअसल pakistan के तिहत्तर साल के इतिहास में आधे समय में सैन्य तानाशाहों का शासन रहा है। एक अनुमान के मुताबिक साल उन्नीस सौ अड़तालीस से दो हज़ार तेरह के बीच में America ने pakistan को तीस अरब डॉलर की सहायता प्रदान की थी। इनमें से आधी सहायता पाकिस्तानी सेना के लिए थी। वहीं America सोवियत संघ के खिलाफ pakistan को अपना घनिष्ठ सहयोगी मानता भी आया है। वहीं pakistan America को भारत के खिलाफ काउंटर बैलेंस के रूप में भी देखता था। America ने pakistan को पैटर्न टैंक दिए, जिसका इस्तेमाल उसने भारत के खिलाफ उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध में किया था। इसी के साथ ही भारत के वीर जवानों ने इन अमेरिकी टैंकों को तबाह करके pakistan और America दोनों को तगड़ी चोट दी थी। ये टैंक उस समय तक अमेरिकी सेना की शान माने जाते थे। आपको बता दें, अमेरिकी सैन्य सहायता का ये दौर आज भी लगातार जारी है और हाल ही में करोड़ों डॉलर के एफ सिक्सटीन पैकेज का ऐलान Biden प्रशासन की ओर से किया गया है। pakistan ने यहां अरबों डॉलर तालिबान के खिलाफ अमेरिकी जंग के दौरान कमा लिया है। यही नहीं, America और pakistan ने साल उन्नीस सौ उन्यासी से लेकर के उन्नीस सौ तक अफगान मुजाहिदीनों को फंडिंग देने के लिए आपस में सहयोग भी किया है। इन मुजाहिदीनों ने सोवियत संघ की सेना के खिलाफ जंग छेड़ दी। America ने स्ट्रिंगर मिसाइलों से लेकर के कई घातक हथियारों की आपूर्ति की। यही नहीं, साल 2002 में तो America ने pakistan को गैर नाटो सहयोगी देश का दर्जा भी दे दिया। pakistan सोवियत संघ के खिलाफ बनाए गए संगठन सीटो और सेंटो का सदस्य भी रह चुका है। America ने साल 2006 में pakistan को 3.5 अरब डॉलर के हथियार pakistan को दिए थे। इस डील के तहत pakistan को America से 36 एफ सिक्सटीन फाइटर जेट मिले। इसके अलावा America ने pakistan को हारपून समेत कई तरीके की मिसाइलें, बम और तोपें भी दी हैं। यही नहीं, जब रोनाल्ड रीगन America के राष्ट्रपति थे तब भी उन्होंने pakistan को 14 एफ सिक्सटीन फाइटर जेट दिए थे। इन्हीं एफ सिक्सटीन विमानों का इस्तेमाल pakistan ने भारत के मिग 21 पर हमला करने के लिए किया था। साल 1971 के बांग्लादेश युद्ध के समय तो America ने अपना सातवां बेड़ा तक हिंद महासागर में भेज दिया था। इसके बाद सोवियत संघ भारत की मदद में आगे आया। America और pakistan के बीच रिश्ते उतार चढ़ाव भरे रहे हैं। जब जब America को अफगानिस्तान में कार्रवाई करनी होती या जब उसे भारत को संदेश देना होता है तो वो pakistan के कंधे पर हाथ रख देता है। आपको बता दें, जिस तरीके से अभी फिलहाल में जो दबाव देखने को मिल रहा है कि कैसे रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध छिड़ा हुआ है और कहीं ना कहीं जो अभी भी भारत की जो रिश्ते हैं वो रशिया के साथ बराबर बने हुए हैं, चाहे फिर वो एस फोर हंड्रेड को लेना हो या फिर तमाम जो रिश्ते हैं आर्थिक सहायता की हो या फिर व्यापार के रिश्ते हो, अभी तक भारत रशिया से निभाता हुआ नजर आया है। लेकिन America को ये चीजें मंजूर नहीं है और इस वजह से वो pakistan को बार-बार पालते हुए नजर आ रहा है और उसकी मदद करते हुए नजर आ रहा है। लेकिन अब Joe Biden ने खुलकर के ये बात मान ली है कि pakistan जो है सबसे ज्यादा खतरनाक देशों में से एक है और ये बात तो पहले ही भारत कहता आया है। और इसी के साथ ही अगर pakistan को देखा जाए, pakistan तो ग्रे लिस्ट में भी शामिल है। आप, आपको बता दें कि हाल ही में America में जिस तरीके से Joe Biden ने यह वादा किया था कि वो आतंकवादियों को खोज खोज कर मारेंगे और उन्हें पनाह देने वालों को भी उनको नहीं बख्शेंगे और उसको इस तरीके से सजा देंगे, जिसके बाद जिस तरीके से वो pakistan की मदद करते हुए आ रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं अपने अमेरिकी नागरिकों को भी धोखा देते हुए आ रहे हैं। फिलहाल जिस तरीके से Jaisankar ने जम करके America में ही उनकी क्लास लगाई थी और सीधे तौर पर America को आईना दिखाने का काम किया है, तो शायद अब Joe Biden को भी ये बात समझ में आ गई है कि pakistan से किसी भी तरीके का कोई भी रिश्ता रखना किसी की भलाई में नहीं है, America के भलाई में तो ये चीजें बिल्कुल भी नहीं है। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।